Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूँ गीता। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब लोग बहुत अच्छे हैं एंड अपना बहुत ध्यान रख रहे हैं। ओके सो गाइज, ये है एक most requested video, winter special. Winters में आप अपने बालों का ध्यान कैसे रख रहे हो, इसी बारे में है ये वीडियो। आई मीन मैं winters में कैसे अपने बालों का ध्यान रखती हूँ, तो वही सब मुझे इस वीडियो में बताना है, क्योंकि winters आते ही बालों की प्रॉब्लम स्टार्ट। जैसे इससे पहले मेरा स्किन केयर वीडियो गया था विंटर स्पेशल, तो उसमें मैंने डिस्कस किया था winter special skin care tips and skin की प्रॉब्लम्स जो भी होती है winters में। बट इन दिस वीडियो यहाँ पर मैं डिस्कस करने वाली हूँ हेयर रिलेटेड प्रॉब्लम्स जो winters में हमें होने लगती हैं, मोस्टली लोगों को होने लगती हैं और जो बहुत ही कॉमन होती हैं। जैसे ईची स्कैल्प हो गया, डैंड्रफ हो गया, हेयर ब्रेकेज हो गया, ब्रिटल हेयर्स हो गया। तो there are lots of winter related problems जो आपके बालों में winters आते ही स्टार्ट हो जाती हैं और आपकी प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं और आप परेशान होने लगते हैं। भाई मेरे होते हुए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ओके? क्योंकि मैं किस लिए हूँ, मैं आपकी यही सारी प्रॉब्लम्स से छुटकारा दिलाने के लिए यहाँ पे हूँ, ओके? देखिए, winters आते ही हमारी स्किन, हमारे बाल, हमारी स्कैल्प ड्राई होना स्टार्ट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारी स्किन का, हमारे बालों का, हमारे स्कैल्प का जो मॉइस्चर है वो एनवायरनमेंट में उड़ जाता है। क्योंकि एनवायरनमेंट में खुद इतनी ड्राइनेस होती है तो वो हमारी स्किन का जो भी मॉइस्चराइजेशन है उसको भी पुल कर लेता है। हमारी स्किन के नेचुरल ऑयल्स होते हैं, हमारी स्किन में जो नेचुरल मॉइस्चराइजर होता है उसको पुल कर लेता है, तो हमारी जो स्किन है हम वो भी ड्राई होने लगती है, हमारे बाल ड्राई होने लगते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि एटमॉस्फेयर में ही मॉइस्चर नहीं होता तो हमारी स्किन में भी मॉइस्चर नहीं होता। तो हमें इस ड्राइनेस से ही छुटकारा पाना है जो सर्दियों के मौसम में हमारी स्कैल्प में और हमारी स्किन में होने लगता है। तो बेसिकली स्किन का तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन आपको अपने बालों में कैसे मॉइस्चराइजेशन ऐड करना है वो ही मैं आपको यहाँ पर बताने वाली हूँ। तो बेसिकली इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ आपको winters में कैसे अपने बालों का ध्यान रखना चाहिए, मैं कैसे अपने बालों का ध्यान रखती हूँ या मैं क्या-क्या यूज़ करती हूँ, आपको क्या-क्या यूज़ करना चाहिए, क्या-क्या प्रिकॉशंस आपको रखनी चाहिए और क्या-क्या नहीं करना चाहिए। ये सारी चीज़ें ही मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। ओके सो गाइज, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं, नंबर वन पॉइंट है हेयर ऑयलिंग। हेयर ऑयलिंग आपको कैसे करनी है या मैं कैसे करती हूँ हेयर ऑयलिंग। देखिए, आपको हफ्ते में कम से कम एक बार हेयर ऑयलिंग ज़रूर करनी है, या मैं ये नहीं कह रही कि बार बार ऑयलिंग करनी है, लेकिन कम से कम एक बार ऑयलिंग ज़रूर करनी है जब भी आप हेयर वॉश कर रहे हैं। मैं हफ्ते में एक बार ऑयलिंग करती हूँ और वो भी काफ़ी अच्छे वाली। लेकिन जिन लोगों के पास टाइम नहीं है एक्स्ट्रा कुछ करने का तो वो दो बार भी, तीन बार भी ऑयलिंग कर सकते हैं। ऑयलिंग करने से गाइज़ हमारे स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, हमारी बाल जो है मॉइस्चराइज बनते हैं, हमारे बालों को न्यूट्रिशन मिलता है, हमारी स्कैल्प को न्यूट्रिशन मिलता है। तो ऑयलिंग करना बहुत ज़रूरी है इन सर्दियों की सीज़न में, स्पेशली winters में। अगर आपके पास टाइम है और आप बिलीव करते हैं तो आप overnight oiling भी कर सकते हैं, बट मेरे पास इतना टाइम नहीं होता और ना मैं बिलीव करती हूँ कि ऑयल को लगा के मैं पूरी रात रख सकूँ और मुझसे सोया भी नहीं जाता, मैं कंफर्टेबल भी फील नहीं करती। तो इसलिए मैं बाल धोने से सिर्फ एक घंटे पहले ही अपना बालों में हेयर ऑयलिंग करती हूँ। आप हेयर ऑयलिंग कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू you, जैसा आपको पसंद है। ओके, कौन सा ऑयल यूज़ करना है? देखिए, स्पेशली मैं आपको बोलूँगी आप मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा होता है। नंबर टू, आप ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ऑलिव ऑयल बहुत अच्छा होता है गाइस, आपके बालों में शाइन ऐड करता है, आपके बालों को मॉइस्चराइज बनाए रखता है, जो ड्राई हो जाते हैं ना इस winters में, तो उसके लिए ऑलिव ऑयल बहुत अच्छा है। नंबर थर्ड मैं बोलूँगी आमंड ऑयल आप लगा सकते हैं। आमंड ऑयल भी बहुत अच्छा है आपके फ्रिजी बालों को मॉइस्चराइज रखने के लिए। इसमें विटामिन ई होता है और बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो आपके बालों को, आपकी स्कैल्प का ध्यान रखते हैं। And number four, number four है ऑयल, कैस्टर ऑयल। आप coconut oil के साथ मिलाकर आप इसको भी लगा सकते हैं। कैस्टर ऑयल आपके हेयर ग्रोथ में तो हेल्प करता ही करता है, साथ ही आपके स्कैल्प रिलेटेड इश्यूज को भी ख़त्म करता है। तो ये चार मेन इंपॉर्टेंट ऑयल हैं जो आपको winters में यूज़ करने चाहिए। मैं भी ज़्यादातर इनको ही यूज़ करती हूँ और गाइज इनके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। साथ ही साथ मैं यूज़ करती हूँ मेरे जो होममेड हेयर ऑयल्स होते हैं, मेरे D I Y hair oils होते हैं, जो मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर किए हुए हैं बहुत सारे हेयर ऑयल, तो उन्हीं को मैं यूज़ करती हूँ डेली बेसिस पर। मैं मार्केट वाला कोई भी हेयर ऑयल यूज़ नहीं करती, इनफैक्ट मैं परचेज ही नहीं करती मार्केट वाले ऑयल्स। तो या तो मैं घर के प्लेन ऑयल्स यूज़ करती हूँ जैसे coconut, coconut oil, almond oil, mustard oil, या फिर जो मेरे D I Y hair oils होते हैं उनको यूज़ करती हूँ हफ्ते में एक बार, और वो भी बहुत अच्छे वाले। ओके, यहाँ पर फिनिश होता है हेयर ऑयल्स का टॉपिक। अगर आपको कोई भी क्वेरी है हेयर ऑयल से रिलेटेड आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। ओके, आपको मैं यही सजेस्ट करूंगी कि प्लीज़ मार्केट वाले ऑयल्स मत यूज़ कीजिए, उनमें पैराफिन्स होते हैं, केमिकल्स होते हैं, वो आपके बालों के लिए बिल्कुल अच्छे नहीं हैं। वो आपको सिर्फ अट्रैक्ट करते हैं एड्स में दिखा दिखा के, बाकी उनमें गुड बेनिफिट्स कुछ नहीं होते। या तो आप सिंपल घर के प्लेन ऑयल्स यूज़ कीजिए या फिर मेरे बनाए हुए D I Y hair oils use कीजिए और फिर देखिए डिफरेंस, आपको खुद पता चलेगा कि आपके बाल पहले से कितने अच्छे हो गए हैं। हेयर मास्क, जी हाँ गाइज, winters में आपको हेयर मास्क ज़रूर लगाने चाहिए। Winters में ही क्या, मैं तो खैर समर्स में भी लगाती हूँ, बट winters में मस्ट हो जाता है। आपको ऑयलिंग के साथ साथ हेयर मास्क भी ज़रूर लगाने चाहिए। हफ्ते में एक बार हेयर ऑयलिंग करना चाहिए अच्छे ढंग से एंड एक बार हेयर मास्क ज़रूर लगाना चाहिए अपने बालों में। आप टोटली हेयर ऑयल पर डिपेंड मत रहिए। देखिए, अगर आपको लगता है कि बस ऑयल कर, ऑयलिंग कर लिया, बाल धो लिए, that's it, इतना ही काफ़ी नहीं होता आपको अपने बालों के लिए। आपको अपने बालों का एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ेगी गाइस winters में, तभी आपके बाल जो है वो हेल्दी बने रहेंगे। देखिए जो लोग वर्किंग होते हैं, जो बिजी मॉम्स होती हैं, मैं समझ सकती हूँ उनके पास इतना टाइम नहीं होता, तो वो तो अगर हेयर ऑयलिंग भी करके अपना हेयर वॉश कर रहे हैं तो इतना ही काफ़ी है। बट जो कर सकते हैं वो छोटे छोटे हेयर मास्क ट्राई कर सकते हैं, या फिर जिनके पास टाइम है तो वो डेफिनेटली वो हफ्ते में एक बार एक अच्छा सा हेयर मास्क ज़रूर लगाएं अपने बालों में। हेयर मास्क जो हमारे स्कैल्प में डीपली पेनिट्रेट कर जाते हैं गाइज, हमारे बालों को बहुत अच्छे बेनिफिट्स देते हैं। ऑयलिंग से जो आपको सारे बेनिफिट्स नहीं मिल पाते वो हेयर मास्क से आपको बेनिफिट मिलते हैं, क्योंकि वो हमारी अंदर तक की लेयर्स में चले जाते हैं, हमारे बालों की रूट्स तक पेनिट्रेट करते हैं हेयर मास्क, तो उनके हमें डबल बेनिफिट्स मिलते हैं, जिससे हमारी स्कैल्प हेल्दी बनती है, हमारे स्कैल्प के जो इश्यूज हैं, ईची स्कैल्प, डैंड्रफ वाली प्रॉब्लम्स, तो वो सारी भी सॉल्व हो जाती हैं हेयर मास्क लगाने से। अब कौन से हेयर मास्क लगाने हैं? देखिए, सर्दियों के लिए बहुत अच्छे अच्छे हेयर मास्क मैं आपको बता रही हूँ, आप लगा सकते हैं। Number one honey hair mask, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा है गाइस, मैं, मैं इसको ज़रूर ट्राई करती हूँ। Number two curd hair mask, दही भी बहुत अच्छा है आपके बालों के लिए। नंबर थ्री है एलोवेरा जेल हेयर मास्क, ये भी बहुत अच्छा है, आपके बालों का सारा जो डिहाइड्रेट हो गया ना आपके बाल, वो सब खत्म हो जाता है, आपके बाल हाइड्रेट हो जाते हैं, मॉइस्चराइज हो, हो जाते हैं। And number four olive oil hair mask, guys olive oil को एज अ हेयर मास्क लगाइए। ट्रस्ट मी, ट्रस्ट मी, मैं बोल रही हूँ, आप मुझसे वापस आकर बोलेंगे कि वाह, इट्स अ मैजिकल फॉर्मूला। इससे बाल इतने अच्छे हो जाते हैं ना, इतने smooth हो जाते हैं, मैंने खुद ट्राई किया है, इतने स्ट्रेट हो जाते हैं बाल कि लगता, लगता है कि आपने स्ट्रेटनिंग या स्मूथनिंग कराई है अपने बालों में। मैंने जब इसको फर्स्ट टाइम ट्राई किया था एज अ हेयर मास्क, मेरे बाल वाकई में इतने अच्छे हो गए थे, मतलब मुझे बिलीव ही नहीं हो रहा था, मुझे लग रहा था कि मैं पार्लर से ही स्मूथनिंग करा के आई हूँ। तो ये सारे हेयर मास्क आप ज़रूर ट्राई कीजिए इन विंटर सीजन में, एटलीस्ट हफ्ते में एक बार। ओके, मैं कौन सा ट्राई करती हूँ? मैं ये चारों हेयर मास्क ट्राई करती हूँ। मैं एक हफ्ते में ये वाला, फिर नेक्स्ट वीक में हनी वाला, फिर उसके बाद वाले वीक में एलोवेरा जेल। मैं इस तरह से वीक वीक वाइज ये सारे हेयर मास्क लगाती हूँ और हफ्ते में एक बार ऑयलिंग करती हूँ अच्छे से। तो मेरा जो, तो मेरा जो hair care है वो यही है। सेम थिंग मैं आपको हेयर मास्क के लिए बोलूँगी कि मार्केट वाले हेयर मास्क खरीदना बेकार है, आप सिर्फ अपने पैसे वेस्ट करते हैं। एक अच्छे से अच्छा हेयर मास्क आप खरीदेंगे ना, 300 से 500 के बीच आएगा, इतनी सी बॉटल आएगी और उस, वो आपको दो, दो बार में ही आपका हेयर मास्क फिनिश हो जाएगा। बट आप अपने हेयर मास्क घर में बनाइए, अपने D I Y hair mask बनाइए, जिनके बेनिफिट्स भी बहुत ज़्यादा हैं। मैंने भी कुछ हेयर मास्क जो है अपने चैनल में शेयर किए हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। एंड मैं कोशिश करूँगी इन winters के लिए आपके लिए एक हेयर मास्क वाला वीडियो भी लेकर आऊँ। ओके, जो बिजी लोग होते हैं मैं समझ सकती हूँ उनके पास इतना टाइम नहीं होता D I Y hair mask बनाने का, वो ऑब्वियसली मार्केट से ख़रीद के भी लगा लें तो उनके लिए काफ़ी है।
एटलीस्ट वो इस तरह से ही अपने बालों का ध्यान रख सकते हैं। प्रोटेक्शन गाइस, आपको अपने बालों को प्रोटेक्ट करके रखना है। किससे? हीट प्रोटेक्शन से। जो भी आप अपने बालों में हीट देते हैं ना, कभी-कभी स्ट्रेटनिंग करते हैं, कभी-कभी आयरनिंग करते हैं, कभी-कभी कर्लिंग करते हैं, तो अगर आप ये यूज़ करते हैं या फिर आपका प्रोफेशन ही ऐसा है कि आपको ये यूज़ करना ही करना है, तो उससे पहले आप अपने बालों में हीट प्रोटेक्टेंट जो भी सीरम्स आते हैं, क्रीम्स आते हैं, मास्क आते हैं, वो सब ज़रूर लगाएं। ओके, एंड अनदर थिंग, अगर आप बाहर जा रहे हैं बालों में तो बहुत ठंडी और आ, बहुत ही स्ट्रॉन्ग जो विंड्स होती हैं बाहर, तो उनसे अपने बालों को प्रोटेक्ट कीजिए, अपने बालों को कवर करके निकलें। अगर आपका डेली बाहर आना जाना है तो, तो बेटर होगा आप अपने बालों में स्कार्फ पहनिए, अपने बालों को दुपट्टे से कवर कीजिए एंड केमिकल वाली चीज़ों से भी अपने बालों को प्रोटेक्ट कीजिए गाइज। जो, जो भी लोग कलरिंग कराते हैं, जो लोग केमिकल वाली चीज़ें अपने बालों में यूज़ करते हैं, ज़्यादा डाइज, केमिकल्स, हेयर कलर्स अपने बालों में यूज़ करते हैं, उनसे भी आप अपने बालों को प्रोटेक्ट कीजिए। ओके, आप करा सकते हैं बट कभी-कभी, बहुत ही रेगुलर बेसिस पर मत कराइए, क्योंकि उनमें कहीं ना कहीं केमिकल्स होते हैं और वो अपने बालों को, वो आप, वो आपके बालों को जो है डैमेज करते हैं, ड्राई करते हैं, जिससे आपके बालों में HAIRFALL स्टार्ट होता है। अब आते हैं हेयर वॉश पर। हेयर वॉश आपको कैसे करना है, देखिए गाइस, हेयर वॉश करने के लिए आपको यूज़ करना है lukewarm water. I know winters हैं, सबको गर्म पानी में नहाना बहुत अच्छा लगता है। आप नहाइए गर्म पानी में, लेकिन अपने बालों को गर्म पानी से दूर रखिए थोड़ा सा। बालों के लिए गर्म पानी बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अपने बिल्कुल बिल्कुल ल्यूक वार्म वाटर यूज़ कीजिए। अदरवाइज अगर आप गर्म पानी यूज़ करेंगे ना अपने बालों के लिए, आपके बाल जो है गाइस ड्राई हो जाएंगे आपकी स्किन की तरह। जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था, आपकी स्किन की तरह आपके बाल भी ड्राई हो जाएंगे, आपके बालों का मॉइस्चर भी खो जाएगा, आपके बाल ड्राई होकर टूटने लगेंगे। तो हमेशा जो ल्यूक वार्म वाटर भी अपने बालों के लिए भी यूज़ कीजिए। एंड शैम्पू कौन सा करना है, आप कौन सा शैम्पू यूज़ करते हो, कैसे करना है, देखिए गाइस, शैम्पू आप यूज़ कीजिए according to your hair requirement. आपके बालों की रिक्वायरमेंट क्या है, आपके बाल ड्राई हो रहे हैं, आपको HAIRFALL हो रहा है, आपको डैंड्रफ हो रहा है, आपके बालों में प्रॉब्लम क्या है, उसके अकॉर्डिंग आप अपना शैम्पू सेलेक्ट कीजिए। मैं मोस्टली ट्रस्ट करती हूँ हर्बल शैम्पूज़ पे, जैसे जो जड़ी बूटियों वाले आयुर्वेदिक शैम्पूज़ होते हैं ना, मैं, मैं उन्हें पसंद करती हूँ करना ज़्यादातर। जैसे इसमें कुछ ऑप्शंस हैं, केश किंग है, इंदुलेखा है, हर्बल एसेंस है। मैं तो मैं प्रेफर करती हूँ ऐसे शैम्पू यूज़ करने का। बट इन शैम्पू से क्या होता है ना, मैंने रिसेंटली नोटिस किया कि ये शैम्पू करने से है ना, I know कि HAIRFALL नहीं होता है, HAIRFALL कंट्रोल होता है। ये शैम्पूज में केमिकल्स भी नहीं होते, तो हमारी हमारी स्कैल्प के लिए अच्छे होते हैं। बट रिसेंटली मैंने क्या नोटिस किया कि ये कहीं ना कहीं बालों को जो ड्राई करते हैं।
तो कुछ दिन से मैं देख रही थी मेरे बाल जो वो ड्राई होने लगे हैं। इनफैक्ट फिर मैंने सोचा कि मैं अपना शैम्पू चेंज करती हूँ। तो मैंने अपना शैम्पू चेंज किया और मैं यूज़ कर रही हूँ पैंटीन वाला ये वाला शैम्पू। देख सकते हैं आप, मैं स्क्रीन पे फ़ोटो डाल दूँगी। और ये शैम्पू गाइस बहुत अच्छा है। जब से मैंने ये स्टार्ट किया है ना तो मेरे बालों का जो ड्राइनेस है वो ख़त्म हो गया, मेरे बाल बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब मुझे वो जो पहले वाली प्रॉब्लम थी ना, वो प्रॉब्लम नहीं होती, HAIRFALL भी नहीं है एंड ड्राई हेयर वाली प्रॉब्लम भी नहीं है। तो अगर आप सर्दियाँ आते ही आपके बाल ड्राई होने लगते हैं तो आप ये वाला शैम्पू यूज़ कर सकते हैं मेरे रिकमेंडेशन पर, एंड या फिर आप अपने अकॉर्डिंग अपनी पसंद का शैम्पू सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो बस यही है मेरे शैम्पूज़। इसके अलावा मैं शैम्पूज़ पर ज़्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं करती। जब मुझे लगता है, जब मुझे फील होता है कि मुझे मेरे रेगुलर शैम्पू से डिज़ायर्ड रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं, तब मैं अपना शैम्पू चेंज करती हूँ। अदरवाइज़ मेरा जो चल रहा है और जिससे मुझे अच्छे बेनिफिट्स मिल रहे हैं, मेरा वही चलता रहता है। ज़्यादा एक्सपेरिमेंट मुझे पसंद नहीं है। ओके, अब बात करते हैं कि क्या शैम्पू कितनी बार करना है। देखिए गाइस, अगर आप घर में रहते हैं, जैसे मैं हाउस वाइफ हूँ, मैं घर में रहती हूँ, अगर आप भी घर में रहते हैं तो हफ्ते में सिर्फ दो बार ही शैम्पू कीजिए। Okay, oiling shampoo and hair mask shampoo. Okay, but अगर आप डेली बाहर जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, ऑफिस जाते हैं, तो या तो I know कि आपके बाल गंदे होते हैं, तो आप हफ्ते में दो से ती, तीन बार भी शैम्पू कर सकते हैं। बट ज़्यादा शैम्पू करने से जो है बाल ड्राई होते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। एंड I know कि जो लोग बाहर जाते हैं उनके बाल ज़्यादा गंदे होते हैं कंपैरेटिवली जो लोग घर में होते हैं, तो उन्हें अपनी स्कैल्प को क्लीन करना भी बहुत ज़रूरी है। तो आप हफ्ते में तीन बार भी शैम्पू लगा सकते हैं। ओके, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपका स्कैल्प जो वो क्लीन रहना चाहिए। शैम्पू के बाद अब नेक्स्ट पॉइंट आता है conditioner. Conditioner guys, I really scared from the conditioners. Why? मजाक कर रही हूँ। वैसे ये सच है कि मुझे कंडीशनर बिल्कुल पसंद नहीं है एंड कंडीशनर का नाम सुनते ही ना मुझे डर लग जाता है। क्यों? क्योंकि कंडीशनर मीन्स भर भर के HAIRFALL होना। ये मेरी ओपिनियन है, मुझे ऐसा लगता है। आपको कैसा लगता है वो मुझे नहीं पता, लेकिन आपको अगर कंडीशनर करना पसंद है और आपको सूट करता है तो आप बिल्कुल कीजिए। कंडीशनर लगाना बहुत अच्छा होता है बालों के लिए, आपके बालों की कंडीशनिंग होती है, आपके बाल सॉफ्ट बनते हैं। अगर आपके बालों को सूट करता है, आपको पसंद है, तो आप, आपको बिल्कुल डेफिनेटली कंडीशनर लगाना चाहिए। ओके, शैम्पू करने के बाद, शैम्पू करने के बाद आप अपने बालों को टावल से थोड़ा टैप ड्राई कीजिए और फिर कंडीशनर लेके आप अपने बालों में लगाइए दो तीन मिनट के लिए और उसके बाद अपने बालों को वॉश कर लीजिए। तो दैट्स इट. बाल बहुत smooth और बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं। बट मेरी पर्सनल ओपिनियन ये है कि मैं जब भी, भी कंडीशनर लगाती हूँ ना, मेरे बाल बहुत ज़्यादा HAIRFALL होता है, तो इसलिए मैं लगाती हूँ कंडीशनर, बट बहुत ही कम। I think once in a month और twice in a month, that's it. जब मुझे लगता है कि अब मुझे कंडीशनर लगाना चाहिए, बाल थोड़े रफ फील हो रहे हैं, तो मैं इस तरह से कंडीशनर लगाती हूँ। बिल्कुल रेगुलर बेसिस पे मेरी कोई कंडीशनर से फ्रेंडशिप नहीं है।
और मैं कंडीशनर से कोशिश करती हूँ कि दूर ही रहूँ। मुझे मतलब मेरी रूटीन में कंडीशनर है ही नहीं। बट हाँ मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आपको अगर पसंद है तो आप एक अच्छा कंडीशनर अपने hair care routine में ज़रूर रखिए, ओके? बहुत अच्छा होता है अपने बालों के लिए। आपको हमेशा एक अच्छी डाइट मेंटेन करके रखनी चाहिए अपने बालों के लिए, आपकी स्कैल्प के लिए, तभी आपके बाल जो है वो हेल्दी बने रहेंगे। गाइस, winters में बहुत अच्छी अच्छी हरी सब्जियाँ आती हैं, बहुत ही सीजनल सब्जियाँ आती हैं, आप वो सारे ज़रूर खाएं। जैसे साग हो गया, पालक हो गया, मेथी, सरसों, बथुआ, इतनी सारी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स होती हैं, वो सब अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करें। आप नट्स खाइए, एवरीडे आपको मुट्ठी भर नट्स ज़रूर खाने चाहिए, जिसमें बादाम, अखरोट, कैश्यूज़, पिस्ता, ये सारी चीज़ें, इनफैक्ट पीनट्स भी, ये सारे जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं, सीड्स होते हैं, नट्स होते हैं, वो आपको डेली डाइट में इंक्लूड करने चाहिए। वो उसमें क्योंकि बहुत सारे हेल्दी फैट्स होते हैं और प्रोटीन्स होते हैं जो आपके बालों को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। साथ ही साथ फ्रेश फ्रूट जूसेस भी पीजिए। एवरीडे डाइट में आप फ्रूट इंक्लूड कीजिए, जो भी सीजनल फ्रूट्स हैं, जैसे आजकल ऑरेंजेस बहुत हैं, बहुत आ रहे हैं, ऑरेंज का सीज़न है तो ऑरेंजेस खाइए। आपकी बॉडी को हाइड्रेट रखिए, साथ ही साथ पानी पीते रहिए। ऐसा नहीं है कि winter से तो पानी नहीं पीना है या कम पीना है, आपको पानी भी पीते रहना है जिससे कि आपकी बॉडी हाइड्रेट बनी रहे, आपके बाल, आपकी स्कैल्प जो है वो हाइड्रेट बने रहें, ओके। देखिए गाइस, winters आते ही सब लोगों को, मोस्टली लोगों को प्रॉब्लम होती है डैंड्रफ की। तो डैंड्रफ से छुटकारा पाने के लिए क्या करें? कई बार क्या होता है, हेयर ऑयलिंग भी करते हैं तो भी डैंड्रफ नहीं जाता है, जाता है लेकिन आ जाता है। हेयर मास्क लगाते हैं, डैंड्रफ जाता है लेकिन आ जाता है। कि शैम्पू करते हैं, डैंड्रफ जाता है लेकिन आ जाता है। तो ये सिलसिला हमारा चलता रहता है। जिस दिन वॉश करेंगे हेयर उस दिन तो गया, लेकिन नेक्स्ट डे फिर आ गया। तो इसका परमानेंटली सोल्यूशन ये है कि आप डैंड्रफ के लिए स्पेशल ट्रीटमेंट जरूर कीजिए। वो क्या है? नंबर वन, सबसे पहले आप या तो coconut oil में लेमन जूस ऐड करके बालों में लगाइए रेगुलर बेसिस पर, अगर आपको ज़्यादा डैंड्रफ होती है तो। ये भी बहुत अच्छा क्योर करता है आपकी डैंड्रफ को। या फिर आप दही जो अपने बालों में लगाइए, जिससे आपके बाल जो वो नरिश बने रहेंगे और आपके बालों की ड्राइनेस भी नहीं रहेगी और आपके बालों में से डैंड्रफ भी ख़त्म हो जाएगा। तो रेगुलर बेसिस पर ये दोनों हेयर मास्क ज़रूर लगाइए अगर आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम रहती है तो। ये दोनों ही मास्क गाइस बहुत अच्छे हैं आपके बालों के लिए। Don't let your hairs open guys, अपने बालों को खुला मत छोड़िए, स्पेशली winters में, क्योंकि खुले बाल जब रहते हैं ना तो वो ज़्यादा hairfall होता है, ज़्यादा उनमें वियर एंड टीयर्स होते हैं और हेयर ब्रेकेज ज़्यादा होता है। अपने बालों को बांध के रखिए, पोनीटेल बना के रखिए। अगर आपके बाल लॉन्ग हैं तो ऑब्वियसली आप ब्रेड बना के रखिए, बन बना के रखिए। एंड या फिर अगर आपके बाल मीडियम है तो भी क्लच करके रखिए, पोनीटेल बना के रखिए या फिर बन बना के रखिए, ओके। इससे आपके बाल जो है वो हेल्दी बने रहेंगे। आपके बालों को टाई करना बहुत ज़रूरी है बालों की अच्छी हेल्थ के लिए, ओके। ट्रस्ट मी, आप खुद से नोटिस करेंगे कि जब से आपने अपने बाल बांधना स्टार्ट किया ना, आपके बालों की जो हेल्थ इंप्रूव हो गई है, आपके बाल जो है वो ज़्यादा मजबूत बनेंगे अगर आप अपने बालों को बांध के रखते हैं, और HAIRFALL भी कम होगा आपके बालों में। Okay, combing your hairs. Guys, आपको अपने बालों को रेगुलरली कॉम्ब करना चाहिए। दिन में कम से कम दो बार आपको अपने बालों को कॉम्ब करना है। इससे क्या होता है ना, आपकी स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, आपके जो भी अगर बाल टूट गए हैं, जो ड-, damage हो गए हैं आपके बाल, वो उसमें निकल जाते हैं और आपके बाल जो है वो smooth बनते हैं, आपके बाल स्ट्रेट बनते हैं, आपके बाल टेंगल फ्री रहते हैं। तो आपने सुना होगा कि कॉम्बिंग करना हमेशा आपके बालों के लिए अच्छा होता है, साथ ही साथ आपकी स्कैल्प के लिए भी बहुत अच्छा होता है। इससे क्या होता है कि हमारे स्कैल्प के जो नेचुरल ऑयल्स हैं ना, वो हमारी पूरी स्कैल्प में स्प्रेड होते हैं और साथ ही साथ हमारे बालों में भी स्प्रेड होते हैं, जो कि हमारे बालों की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो एक बार दिन में आपको कॉम्ब करना है और एक बार रात में सोने से पहले ज़रूर अपने बालों को कॉम्ब करना है। Okay, hair serums. Guys, hair serums कौन सा लगाना चाहिए? देखिए गाइज, मैं रेगुलर बेसिस पर कोई हेयर सीरम नहीं लगाती क्योंकि मुझे ज़रूरत ही नहीं पड़ती। मुझे लगता ही नहीं कि मेरे बाल इतने damage हैं या इतने ड्राई हैं कि मुझे हेयर सीरम लगाना चाहिए। मेरे बाल मतलब ठीक है, वो ड्राई भी नहीं है, वो soft भी नहीं है, तो उनका नेचर बिल्कुल ठीक लगता है मुझे, मतलब मुझे ज़रूरत ही नहीं पड़ती हेयर सीरम लगाने की। हाँ, कभी-कभी अगर मुझे ज़रूरत लगती है तो मेरे जो D I Y hair serums होते हैं मैं वो लगा लेती हूँ, या फिर मैं बस जब मेरे बाल गीले होते हैं वॉश करके आती हूँ तो एक या दो बूंद, अ, मैंने coconut oil लेती हूँ और अच्छे से रब करती हूँ हाथों में और उसे अपने बालों में लगा लेती हूँ। That's it. इसके अलावा मैं कोई हेयर सीरम्स यूज़ नहीं करती। अगर आपको ज़रूरत है तो आप डेफिनेटली कर सकते हैं, आप परचेज कर सकते हैं कोई भी अच्छा हेयर सीरम, जैसे स्ट्रिक्स के आते हैं हेयर सीरम, लॉरियल के आते हैं, आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आपको रिक्वायरमेंट है हेयर सीरम लगाने की या नहीं। ओके, winters में गाइस बहुत सारे लोगों को स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा होने लगती है। मुझे तो नहीं होती, मुझे बहुत, मुझे कभी नहीं होती स्प्लिट एंड की प्रॉब्लम, मैंने कभी नोटिस नहीं किया कि मुझे स्प्लिट एंड्स हो रहे हैं, बट बहुत सारे लोगों को स्प्लिट एंड्स होने लगते हैं। उसके लिए आपको अपने बालों को रेगुलरली ट्रिम करना है, यानी कि हर तीन से चार महीने में या फिर दो से तीन महीने में जब भी आपको लगे कि आपको स्प्लिट एंड्स होना स्टार्ट हो गए हैं तो आपको रेगुलर बेसिस पर अपने बालों की हेयर ट्रिमिंग ज़रूर कराते रहना चाहिए। साथ ही साथ अपने बालों के एंड्स को जो है मॉइस्चराइज रखना चाहिए। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, उसके लिए आप एक दो बूंद, अ, ग्लिसरीन लीजिए और उसको अपने बालों के एंड्स पर लगा लीजिए। रेगुलर बेसिस पर अगर आप इस तरह से करेंगे तो आपके स्प्लिट एंड्स नहीं होंगे। या फिर आप कैस्टर ऑयल ले सकते हैं, कैस्टर ऑयल लेकर अच्छे से अपने हाथों में रब कीजिए और उसे अपने एंड्स पर लगा लीजिए। तो बेसिकली आपको क्या करना है, आपके एंड्स को वो ड्राई ही नहीं होने देना है, उनको मॉइस्चराइज रखना है। तो जब आप उनको मॉइस्चराइज रखेंगे तो आपको स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम भी नहीं होगी। ओके, और अगर हैं भी तो वो ख़त्म हो जाएंगे। ओके, Very very important point and the last point, वो क्या है? मेडिटेशन, एक्सरसाइज। जी हाँ गाइज, आपको डेली बेसिस पर एक्सरसाइज करनी चाहिए, मेडिटेशन करना चाहिए, योगा करना चाहिए, वर्कआउट करना चाहिए, एक्टिव रहना चाहिए आपको, जिससे कि क्या है ना, आपकी बॉडी में ब्लड फ्लो बना रहेगा, आपकी स्कैल्प में ब्लड फ्लो बना रहेगा, आपके जो बाल हैं वो मजबूत बने रहेंगे। आपकी स्कैल्प में जब ब्लड सर्कुलेशन बना रहेगा तो न्यूट्-, तो सारे न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो आपकी स्कैल्प में जो है वो रन करते रहेंगे, ब्लड जो है रन करता रहेगा, तो पूरा जो न्यूट्रिशन है वो आपकी स्कैल्प को मिलता रहेगा, जिससे आपकी स्कैल्प जो है वो ड्राई नहीं होगी, आपके जो हेयर ब्रेकेज नहीं होगा, आपको HAIRFALL की प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी नहीं होंगी। ये तो मैं आपको स्पेशल क्या बताऊँ, ये आप सबको पता ही है कि हमारे लिए, हमारी हेल्थ के लिए, हमारी बा-, हमारे बालों के, हमारे स्कैल्प की, हमारी ओवरऑल बॉडी के लिए हम एक्सरसाइज करना कितना इंपॉर्टेंट है गाइस। आप, आपका मेटाबॉलिज्म जो है वो अच्छा रहता है जब भी आप वर्कआउट करते हैं, जब भी आप एक्सरसाइज करते हैं। डेली बेसिस पर 15 से 20 मिनट आप अपने लिए ज़रूर निकालिए, अपने लिए ज़रूर योगा कीजिए, कोई भी फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज जो भी आपको सूट करता हो, जो भी आपको पसंद हो, जो भी आपको इजी लगता हो, या जि-, जितना भी आपको टाइम हो उसके अकॉर्डिंग आप ज़रूर कीजिए। आप वॉक भी कर सकते हैं, रनिंग भी कर सकते हैं, योगा भी कर सकते हैं। आप अपने लिए सेल्फ मेडिटेशन जो बोल सकते हैं या, या सेल्फ केयर बोल सकती हूँ मैं, उसके लिए आप कम-, गाइज अपने लिए 20 से 25 मिनट का टाइम ज़रूर निकालिए जिसमें आप वर्कआउट कीजिए। और इससे गाइज आपका पूरा दिन जो है बहुत एनर्जाइज बना रहेगा, आपकी बॉडी बहुत एक्टिव बनी रहेगी और साथ ही साथ आपके बालों के लिए और आपकी स्कैल्प के लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ही। ओके, सो आज इसे आपको एक्टिव रहना है और एक्सरसाइज वर्कआउट ज़रूर करना है। ओके सो गाइज, ये था मेरा आज का hair care video. I hope आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए मेरे वीडियो को। ओके, एंड मेरे वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ओके, एंड अगर आप बॉलीवुड मूवीज देखते हैं, सॉन्ग सुनना आपको पसंद है, तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कीजिए क्योंकि वहाँ पर मेरे सॉन्ग्स की रील्स आती है। ओके, ऐसे बहुत सारे वीडियोस मेरे चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। एंड नए वीडियोस के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। But the most important thing, be smile, because smile is a free therapy. Okay, and हाँ, take care of yourself. Bye bye.